हाल ही रिलीज हुई फिल्म जॉली अलेल बीदो में अभीनीतर हुमा कुरैशी ने अभीनीता अक्षे कुमार के साथ स्क्रिंड शेयर की है ये पहला मौका है जब दोनों साथ में काम कर रहे हैं अक्षे के साथ काम करने के बारे में हुमा का कहना है कि ये मेरे लिए बेहत एकसाइटिंग था कि मुझे अक्षे कुमार के ओपोजिट चांस मिल रहा था वें बताती है कि मैंने पहली फिल्म जॉली अलेल बी देखी थी जो मुझे बेहत पसंद आई थी उसके बाद सुभाश सर एक फिल्म बना रहे थे जिसमें वेह मुझे लेना चाहते थे लेकिन वह फिल्म ही नहीं बन पाई इस दोरान उन्होंने फिल्म जॉली अलेल बी दो प्लान कर ली इसी दोरान एक दिन सुभाश सर ने मुझे अपने ओफिस बुलाया वहाँ उन्होंने मुझे जॉली अलेल बीदो के कहानी सुनाई जो मुझे इतनी पसंद आई कि मैंने उन्हें तुरंत हट कर दिया इसके बाद मैंने कहा कि मैं आपके फिल्म कर रही हूं और आपको किसी और हिरोईन से बात करने की जरूरत नहीं है हाला कि मुझे पहले से पता था कि अक्षय कुमार इस फिल्म से जुड़े हैं मैंने ये खुशकबरी अपनी मा को फून करके दी हुमा सुभाष कपूर के बारे में बताती है कि सुभाष सरनसिर्व बहुत अच्छे डायरेक्टर हैं बलकि बहुत अच्छे इनसान भी हैं वह अपने काम को लेकर बहुत प्याशनेट हैं और सामने बाले से भी वैसी ही उम्मीद करते हैं मुझे उनके साथ काम करके बेहर मजा आया क्योंकि वेह पॉलिटिकल जर्नलिस रह चुके हैं इसलिए उनका सोचने का अपना एक नजरिया है